रणबीर आलिया को लेकर दीपिका पदकोंड ने खुले आम कहा वो जल्द शादी करने जा रही है आलिया भट और रणबीर कपूर लंबे समय से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं बीच बीच में दोनों की शादी की ख़बर भी आती रहती है आलिया और रनवीर से जब भी शादी के बारे में पूछा जाता है दोनों हंस कर टाल देते हैं हाल ही में दीपिका पदकोंड ने एक इंटर्व्यू में आलिया के जल्द शादी करने का राज खोल दिया दरसल दीपिका और आलिया फिल्म कंपेनियन के एक इंटर्व्यू में पहुची थी इस इंटर्व्यू में उनके साथ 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 स्टार विजे देवर कोंडा, रनवीर सिंग, आय उश्मान खुराना और मनोज बाजपई भी थे यहां विजे से पूछा गया था कि भारतिय सिनिमा में विह किनकलाकारों से सलह लेना चाहेंगे इसके जवाब में विजे ने कहा कि दीपिका और आलिया पर उनका क्रश था तो इन दोनों से सलाग लेता लेकिन अब दीपिका की शादी हो चुकी है इसके बाद दीपिका ने विजे को रोकते हुए कहा आलिया भी शादी करने जा रही है फिर आलिया कहती है एक साक्यूज मीटर आप क्यों इस बात की घोशना कर रही है इस पर दीपिका हंसने लगी और कहा कि बस उन्होंने ऐसे ही कह दिया दिपिका ने भले ही अपने बायान से बचने की कोशिश की हो लेकिन कहीं न कहीं उन्होंने आलिया की शादी का इशारा दे दिया है अब देखना ये है कि आलिया और रनबीर कब शादी करते हैं फिलहाल दोनों अपने करियर पर ध्यान दे रहे हैं इस वक्त दोनों अपनी फिल्म ब्रहमास्तर की शूटिंग में भी जी हैं। इसी फिल्म के दोरान ही दोनों का अफ्यर शुरू हुआ। हाल ही में आलिया और रनबीर फिल्म की शूटिंग के लिए मनाली पहुँचे। यहाँ पर दोनों का भव्य स्वागत हुआ। दोनों क मनाली पहुचने के बाद कस्वीरें भी सामने आई हैं